आज हम आपके लिए एक नई मिस्ट्री लेकर आ रहे हैं, जिसमें बात करेंगे दिन, रात, सदियां, महीने और साल कैसे बनते हैं। तो चलिए आइए करते हैं शुरुआत इस वीडियो की। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बात कर रहे हैं दिन, रात, सदियां, महीने और साल कैसे बनते हैं। इसमें हम साथ ही साथ में आपको बताएंगे सर्दियों में दिन छोटे क्यों हो जाते हैं। जैसे कि ये बात तो हम सब जानते हैं कि दिन और रात होते हैं और ये एक प्राकृतिक घटना है, पर क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? आखिर इसके पीछे क्या कारण है? इस विडियो में भी पूरी जानकारी दी गई है। आप विडियो देखने के बाद हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करना मत भूलिएगा। दिन और रात कैसे बनते हैं? How are day and night formed? हर दिन हर किसी बात के पीछे कारण होता है और एक ऐसा ही कारण पृथ्वी के साथ भी है, जिससे जुड़ा है हर तत्व, ग्रह और उपग्रह उस पर कभी भी प्रभाव डालता है तो उसके पीछे कोई ना कोई कारण जरूर छुपा होता है। अब यदि हम प्रभाव की बात करेंगे तो ये है दिन और रात कैसे होते हैं। हम आपको बता दें कि हमारी पृथ्वी अपनी धुरी पर लगातार घूमती रहती है और सूरज का चक्कर लगाती है। पृथ्वी सूरज का एक चक्र पूरे 24 घंटे में पूरा करती है और जब पृथ्वी ये चक्र लगाती है तो पृथ्वी पृथ्वी के जिस हिस्से पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं उस हिस्से में दिन और जहां सूर्य की किरणें नहीं पहुंचती हैं उस हिस्से में रात होती है। यही कारण है कि दिन और रात होते हैं। मौसम के अनुसार दिन का छोटा बड़ा होने का कारण है पृथ्वी का झुकाव। पृथ्वी अपने एक्सिस पे 23.5 डिग्री के झुकाव पर होती है। सर्दियों में जबकि पृथ्वी गर्मियों के मुकाबले सूरज के पास होती है, परंतु पृथ्वी का झुकाव सूरज की तरफ ना होकर उसकी विपरीत दिशा में होता है। इसी कारण सूरज आसमान में ज्यादा ऊपर नहीं होता एवं क्षितिज के ऊपर कम समय के लिए रहता है, जिसमें दिन का प्रकाश कम होता है, अंधेरा जल्दी हो जाता है और सर्दियों में दिन छोटा होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि अंतरिक्ष में सूर्य स्थिर है और पृथ्वी अपनी कक्षा यानी भ्रमण पथ पर 365 दिन में एक चक्र पूरा करती है। साथ ही वो अपनी अक्ष यानी धुरी पर 24 घंटे में एक चक्र पूरा करती है। पृथ्वी की सूर्य की इसी परिक्रमा की वजह से दिन और रात होते हैं, लेकिन दिन और रात की अवधि हमेशा बराबर नहीं होती। कभी दिन बड़े और कभी रातें छोटी होती हैं, तो कभी दिन छोटे होते हैं और रातें बड़ी होती हैं। दरअसल ये पृथ्वी के अक्ष के झुकाव का नतीजा है। हम आपको बता देते हैं कि पृथ्वी का कोई वास्तविक अक्ष होता ही नहीं है। जबकि पृथ्वी घूमती है तो एक उत्तर और दूसरा दक्षिण में ऐसे दो बिंदु बनते हैं जिन्हें एक सीधी रेखा में जोड़ दिया जाए तो एक दूरी बनती है। ठीक वैसे ही जैसे साइकिल के पहिए की धुरी होती है जिन पर वह घूमता है। पृथ्वी अपने तल से छियासठ डिग्री का कोण बनाते हुए घूमती है। इसी वजह से पृथ्वी का अक्ष सीधा ना होकर 23 डिग्री तक झुका होता है। अक्ष के झुकाव के कारण ही दिन एवं रात छोटे बड़े होते हैं।
21 जून और 22 दिसंबर ऐसी दो तिथियां हैं जिनमें सूरज की रोशनी पृथ्वी की दूरी के झुकाव के कारण धरती में समान भाग में नहीं फैलती, लिहाजा दिन और रात की अवधि में फर्क आ जाता है। अब हम आपको बताने जा रहे हैं नॉर्वे में मिडनाइट सन वाली घटना के बारे में। नॉर्वे में मिडनाइट सन वाली घटना का संबंध 21 जून वाली स्थिति से है। इस समय छियासठ डिग्री ऊ अक्षांश से 90 डिग्री ऊ अक्षांश तक धरती का पूरा हिस्सा सूरज की रोशनी में रहता है। इसका मतलब ये है कि यहाँ 24 घंटे दिन रहता है, रात होती ही नहीं। इसी वजह से नॉर्वे में ये विचित्र घटना होती है और आप आधी रात के वक्त भी सूरज उगता देख सकते हैं। दुनिया में एक ऐसी जगह है जहां रात बारह बजकर तैंतालीस मिनट पर सूरज छिपता है, महज 40 मिनट के अंतकाल पर उग आता है। ये नज़ारा नॉर्वे में देखने को मिलता है, जहां आधी रात को सूरज छिपता है और रात करीब डेढ़ बजे चिड़िया चहचहाने लगती हैं। ये सिलसिला एक या दो दिन नहीं होता, साल के करीब ढाई महीने यहाँ सूरज छिपता ही नहीं, इसीलिए इसे कंट्री ऑफ मिडनाइट सन कहा जाता है। छिहत्तर दिन तक यहाँ सूरज अस्त नहीं होता। यूं तो नॉर्वे की खूबसूरती देखते ही बनती है, इसका शुमार दुनिया के अमीर मुल्कों में होता है। खास बात यह है कि यहाँ के लोग सेहत के लिए बेहद सहज हैं, हेल्दी खाना पसंद करते हैं। इन तमाम बातों के बीच नॉर्वे की सबसे बड़ी खूबी है उसकी प्राकृतिक सुंदरता। ये देश आर्कटिक सर्कल के अंदर आता है। मई से जुलाई के बीच करीब छिहत्तर दिनों तक यहाँ सूरज अस्त नहीं होता। बेशक इस अनुभव को वहाँ जाकर ही महसूस किया जा सकता है। ये घटना नॉर्वे के उत्तरी छोर पर मौजूद हैमरफेस्ट शहर में होती है। हमारे Aelo Mystery चैनल पर जानकारी पाने के लिए हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। धन्यवाद।